दोस्तों, अगर आपके geyser के पानी का फ्लो धीमा हो गया हो तो इसे ठीक कैसे करें, आइए जानते हैं। सबसे पहले हम geyser के दोनों वाल्व को बंद कर देंगे और सॉकेट में से फाइव पिन को बाहर निकाल देंगे। इसमें इनपुट और आउटपुट पाइप होता है। आउटपुट पाइप को आप खोल ले और फिर हम टेस्ट करेंगे तो देख सकते हैं कि कितना धीरे धीरे पानी आ रहा है। इसे ठीक करने के लिए हम अंडरग्राउंड वायरिंग में इस्तेमाल होने वाली लोहे की स्प्रिंग लेंगे और उसे काट लेंगे और एक ड्रिल लेके उसमें आपको स्प्रिंग को लगा देना है और फिर उसे घुमा के चेक कर लेना है। अब इस स्प्रिंग को आउटपुट पाइप में जितना अंदर जाए उतना इसे अंदर डाल दे और ड्रिल को चालू करके अच्छे से उसकी सफाई कर ले। वायर को थोड़ा ऊपर नीचे करके अच्छे से साफ़ कर ले। कचरा साफ़ होने के बाद वाल्व को चालू करके पानी निकाले ताकि पानी के साथ कचरा भी बाहर आ जाए। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने geyser को बिना खोले पानी का फ्लो बढ़ा दिया है। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले।